मेरे प्यारे दोस्तों, आप चाहें तो इंग्लिश गुलाब के एक पौधे से 50 से 100 पौधे बना सकते हैं। इस तरीके से आप देख सकते हैं, इस तरह से हम चीरा लगाएंगे वो बहुत जल्दी इस पर जड़ आ जाती है। तो इस वीडियो को आप पूरी देखें, पूरी अपडेट के साथ मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से इस पर रूट डेवलप हो जाती है। बहुत ही सिंपल तरीका से है, मतलब आप एक इंग्लिश गुलाब के पौधे नर्सरी से परचेज करके लाएँ और उससे आप कई पौधे अपने घर पे बना सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, यह है इंग्लिश गुलाब और आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत सा ये गुलाब है। दोस्तों, इसे हम इंग्लिश गुलाब के नाम से भी जानते हैं। और इंग्लिश गुलाब की जो कटिंग होती है दोस्तों, जल्दी सक्सेसफुली नहीं होती है। कई बार लोग इंग्लिश गुलाब की कटिंग भी लगा लेते हैं, लेकिन वो कटिंग हमारे सक्सेसफुल नहीं हो पाती है। देसी गुलाब की कटिंग अगर आप लगाते हैं तो वो नवंबर और दिसंबर तक आप लगा सकते हैं, वो जल्दी ही सक्सेसफुली हो जाती है। बट जो है ये इंग्लिश गुलाब है, इसकी कटिंग जो है लगाना बहुत ही मुश्किल है। इसे आप सिर्फ एयर लेयरिंग के ज़रिए आप इसे तैयार कर सकते हैं या फिर बड ग्राफ एक तरीका होता है, उस तरीके से आप तैयार कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा मेथड्स बताने वाला हूँ, एक ऐसा तरीका जो कि बहुत ही सिंपल है और आप अपने घर पे भी बना सकते हैं। जब हम नर्सरी से इंग्लिश गुलाब लेकर आते हैं जो कि बहुत ही बड़े-बड़े खिलते हैं, या फिर अपने लोकल मार्केट से हम जब परचेज करके ले आते हैं, तो दोस्तों आप इसे बहुत ही आसानी से आप अपने घर पे एक पौधे से कई पौधे बना सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। इस वीडियो में मैं आपको पूरी अपडेट के साथ दिखाऊंगा, कटिंग से लेकर रूट वाली एरिया तक भी मैं दिखा दूंगा कि कब तक इसमें रूट डेवलप हो जाती है। एक महीने की पूरी अपडेट मैं दूंगा। इसके लिए आपको इस तरह की स्टैम्प लेनी होगी दोस्तों। आपको ज़्यादा पुराना स्टैम्प नहीं लेनी है, लगभग छः महीने पुरानी जो स्टैम्प होती है उस स्टैम्प को आपको चुनाव करनी है। तो किसी भी ब्लेड से इस तरह से आपको पहले साफ़ करनी है और हल्का सा आपको एक चीरा लगाना है। यहाँ आप ध्यान से देखें कि किस तरह से मैं कर रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं दोस्तों, लगभग चार इंच या फिर तीन इंच आप इस तरह से बीच से चीरा लगा करके आप, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से मैं कर रहा हूँ। हल्के से आपको चीरा लगाना है एक साफ ब्लेड से, और इस तरह से मैं डिस्पोजेबल गिलास पे इसके सहारे में इसे स्टैंड करूँगा। यहाँ आप देख सकते हो इस तरह से फंसा देनी है। और चलिए मैं अब धागे के सहारे इसे बांध लूँगा। इस तरह से अच्छी तरह से हमने बांधनी है ताकि बीच में ये जो है गिलास गिरे ना, तो बढ़िया से हम अच्छी तरह से हम इसे स्टैंड कर लेंगे। और अब हम इस पर डालने वाले हैं सिर्फ कोकोपीट। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। इस कोकोपीट को मैं फिल करूँगा दोस्तों। यहाँ आप देख सकते हैं और पूरी अपडेट मैं देने वाला हूँ कब इस पर इसकी जो है रूट कब तक निकलती है और हम इसे किस तरह से लगा सकते हैं। ये रहा दोस्तों, और ये स्टिक प्लास्टिक की जो स्टिक होती है उसे हमें गैप बनानी है जहाँ पर हमने चीरा लगाया है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, सामने से मैं आपको दिखाऊंगा। बीच के एरिया में हमें इसे गैपिंग बनानी है। ये आप देख सकते हैं जहाँ हमने चीरा लगाई थी तो वहीं से हमें बीच से इसकी स्टिक जो है इसे हमें फंसा देनी है। और अब इस पर हम वाटरिंग कर देंगे दोस्तों और मिलते हैं हम कुछ दिन के बाद और देखते हैं इसमें कब तक रूट डेवलप होती है। तो अगले इस वीडियो पे आप बने रहें, पूरी अपडेट मैं इसी वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ। चलिए अब इसमें हम वाटरिंग करते हैं और मिलते हैं कुछ दिन बाद दोस्तों। आफ्टर 23 डे दोस्तों, तेईस दिन के बाद हम मिल रहे हैं और चलिए देख लेते हैं, इसे मैं कटिंग करके दिखाने वाला हूं आपको कि इस पे रूट डेवलप हो आ, हो पाई है या नहीं हो पाई है। तो चलिए अपडेट पूरी देख लेते हैं दोस्तों, आप बने रहे, मैं इसे कट करके दिखाता हूं आपको। इसकी पूरी जो कोकोपीट है मैं हटा लूँगा और इसकी जड़ भी मैं आपको दिखाऊंगा। इस वीडियो पे आप बने रहें और अगर ये वीडियो आप दोस्तों आपको पसंद आए तो इस वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और चाहें तो आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। चैनल पे अगर आप नए होंगे दोस्तों तो चैनल को भी कर लीजिएगा सब्सक्राइब, ताकि इस तरह की वीडियो मैं आपके साथ टाइम टू टाइम लेके आता रहूं। और दोस्तों इस तरह की वीडियो बनाने में काफ़ी मुझे मेहनत भी पड़ती है, तो आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत होती है हमें। तो एक सपोर्ट ज़रूर करें, सपोर्ट करने के लिए आपको एक लाइक देनी होगी और चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हो। ये गैपिंग आप देख सकते हैं जो हमने चीरा लगाए थे। और चलिए मैं इसे रिमूव करता हूँ इसकी सॉइल कोकोपीट को। और आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें नई नई रूट जो है, वाइट रूट जो होती है वो डेवलप हो चुकी है। बहुत सारी इसकी रूट डेवलप हो चुकी है और अब अब इसे हम किसी भी गमले में शिफ्ट कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं काफ़ी सारी इसकी रूट डेवलप हो चुकी है। और चलिए मैं आपको शिफ्ट करके भी दिखाता हूँ। इसके लिए दोस्तों आपको बहुत ही हल्की सॉइल लेनी होगी। ऊपर की जो ये आप देख सकते हैं एक्स्ट्रा जो होती है इस तरह से हम कट कर दें ताकि ब्रांच जो है काफ़ी लंबी नहीं होनी चाहिए, मैक्सिमम चार से पाँच इंच होनी चाहिए, जिससे कि छोटे स्टेम जो होती है जल्दी ग्रो हो जाती है। ये आप देख सकते हैं इस तरह से हमने कट कर ली है ऊपर से और ये लगभग पाँच इंच की है। चलिए अब हम इसे शिफ्ट करते हैं बिल्कुल हल्की मिट्टी। हल्की मिट्टी लेने के लिए हमें अपने गार्डन की जो सॉइल होगी उसे हम छान लेंगे। और ये आप देख सकते हैं ये मिट्टी छानी हुई है और इसमें चाहें तो आप थोड़ी सी कंपोस्ट भी दे सकते हैं, लेकिन अभी कंपोस्ट देने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहें तो बिल्कुल डिकम्पोज जो होगी वही थोड़ी सी मात्रा आप दे सकते हैं, लगभग दस परसेंट। ये हमने सेंटर में रख दी है और ये हमारी जो सॉइल है आप देख सकते हैं बहुत ही हल्की है, बिल्कुल छानी हुई है, बारीक है। अब इसे हमें प्रेस नहीं करनी है, इस तरह से धीरे धीरे पटक लेंगे ताकि एयर पॉकेट जो है निकल जाएगी। बिल्कुल सेंटर में हम रखेंगे और अब हम इसमें वाटरिंग कर देंगे। वाटरिंग दोस्तों बहुत ही अच्छी तरह से हमें करनी है और वाटरिंग करके हम इसे शेड वाले में हमें एरिया में रखनी है जहाँ पर सूर्य की जो ब्राइट लाइट होती है वो सिर्फ इसे मिले। सनलाइट इसकी ज़रूरत नहीं है, मतलब धूप वाले एरिया पे इसे आपको नहीं रखनी है। लगभग आप इसे पंद्रह दिन आप शेड वाले में एरिया में रखें जहाँ पूरी अच्छी तरह से लाइट आती हो सूर्य की, वैसी जगह पे हम इसे प्लेस करके देखेंगे। और जैसे ही आप देखेंगे कि नई नई सूट्स आना स्टार्ट हो चुकी है तो लगभग 20 से 25 दिन के बाद आप इसे फुल डे के धूप में आप रख सकते हैं। बहुत जल्दी इसकी ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी दोस्तों। और इस तरह से हम अपने घर पर भी इंग्लिश गुलाब की airlerig कर सकते हैं। और दोस्तों इस तरीके से हम कोई भी इंग्लिश गुलाब को एक पौधे से कई पौधे अपने घर पे बिल्कुल बना सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो एक लाइक और चैनल पे अगर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए good bye and see you.